आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Raptoreum को लेकर। जी हाँ, Raptoreum को आप कैसे माइन कर सकते हैं, कैसे आपको वॉलेट को कॉन्फ़िगर करना होता है, कैसे आप Raptoreum को सेंड करेंगे, कैसे आप Raptoreum को सेल करेंगे, कैसे Raptoreum का पैसा आपके बैंक में आएगा, कैसे आप माइनर को कॉन्फ़िगर करेंगे, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पर मैंने Raptoreum को माइन भी किया है, तो क्या स्टेप्स होती हैं फुल डिटेल में आपको इस वीडियो में सीखने मिलेगा। तो अगर आप भी यह सब जानना चाहते हैं तो आप शुरुआत से लेकर लास्ट तक हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं cyber Baba YouTube channel. Okay guys, तो यहाँ पर आप देखेंगे हम आ चुके हैं Raptoreum की ऑफिशियल वेबसाइट पर। Raptoreum को माइन करने के लिए आपको ग्राफिक कार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, क्योंकि Raptoreum CPU से माइन होता है। हालांकि जीपीयू के कंपैरिजन में प्रॉफिट बहुत कम होता है, बट आप जीपीयू माइनिंग के साथ साथ cpu mining भी कर सकते हैं। माइनिंग की बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट की, कि आपको प्रॉफिट क्या होगा। इसके लिए आपको सिंपली गूगल पर जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Raptoreum माइनिंग कैलकुलेटर। यहाँ से आपको इस फर्स्ट वेबसाइट को ओपन करना है। अब यहाँ से आपको सीपीयू को सिलेक्ट करना है, किस सीपीयू पर आप Raptoreum को माइन करना चाहती हैं, तो यहाँ से हमको एक प्राइस का अंदाज़ा होगा। हमारे पास जो सीपीयू है वह है Ryzen 5 5600X। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे 1 और यहाँ पर हम इसके प्रॉफिट को चेक करेंगे। 5600X जो सीपीयू है वह 1699 हैश रेट जनरेट करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप चेक करेंगे इसका प्रॉफिट। यहाँ पर आप देखेंगे हमको जो डेली प्रॉफिट हो रहा है वह हो रहा है zero point four four U S dollar. USD को हम आईएनआर में कन्वर्ट करते हैं, तैंतीस रुपये बत्तीस पैसा। तो अगर हम five six double zero X से माइनिंग करते हैं तो तैंतीस रुपये पर डे का हमको प्रॉफिट होगा। इसी तरह से यहाँ पर मल्टीपल प्रोसेसर हैं तो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर AMD और इंटेल के लिए अलग सेक्शन दिया गया है, तो अगर आप चाहें तो यहाँ से आप अपने प्रोसेसर को चेक कर सकते हैं। अब इसे हम क्लोज करते हैं और सीधा हम चलते हैं Raptoreum dot com की वेबसाइट पर। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो माइनर होता है वह आपको Raptoreum की ऑफिशियल साइट से डाउनलोड करना होता है। आपको सिंपली जाना है डाउनलोड वाले सेक्शन पर। सबसे पहले यहाँ से आपको डाउनलोड करना है वॉलेट को। सिंपली आप वॉलेट पर क्लिक करें। वॉलेट में यहाँ पर आप विंडोज़ के लिए, लाइनक्स के लिए, मैक के लिए, डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए वॉलेट डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से हम डाउनलोड करेंगे विंडोज़ के लिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे Raptoreum 1.2.15.3 Windows 64.zip, इस फाइल को आपको डाउनलोड करना है। वन क्लिक कर आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे हमारा वॉलेट डाउनलोड हो रहा है और ये डाउनलोड हो चुका है। आपको इसे ओपन करना है। हम new फोल्डर के अंदर से लेकर चलते हैं।
यहाँ पर हम इसे एक्सट्रैक्ट करते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपके सामने यह वॉलेट आ चुका है। डबल क्लिक करके आपको इस एप्लीकेशन फाइल को रन करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने कुछ इस तरह से वॉलेट आ चुका है। अब फिलहाल के लिए हम इसे मिनिमाइज करते हैं। तो पहला काम यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो चुका है, जो कि होता है वॉलेट का। अब बात करते हैं माइनर की। तो माइनर को डाउनलोड करने के लिए आपको अगेन डाउनलोड वाले सेक्शन पर जाना है और यहाँ से आपको सीपीयू माइनर को डाउनलोड करना है। यहाँ पर आप देखेंगे आप गिटहब की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ से आपको इसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा सीपीयू माइनर। यहाँ से आपको इस माइनर को डाउनलोड करना है। यहाँ पर प्राइवेसी का कुछ इशू आता है, हम डाउनलोड वाले सेक्शन पर चलेंगे और यहाँ से कीप डेंजर फाइल को सिलेक्ट करेंगे। फाइनली यहाँ पर हमारा माइनर डाउनलोड हो चुका है। सो in फोल्डर पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर भी हम new फोल्डर के अंदर इसे कॉपी करते हैं। राइट क्लिक करके आपको इसे एक्सट्रैक्ट करना है और एक्सट्रैक्ट होने के बाद कुछ इस तरह से आपको ये सीपीयू माइनर दिखाई देता है। देखिए अब यहाँ पर हमको कुछ चेंजेस करने होते हैं। जो कॉन्फ़िग फाइल होती है, सबसे पहले हमको इस फाइल को एडिट करना होता है। सबसे पहला जो चेंज होता है वह होता है पूल का। Raptoreum माइनिंग के लिए अगर आप चाहें तो आप सुपरनोवा पूल को भी यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पर जो फ्लॉक पूल है, यह फ्लॉक पूल भी बेहतरीन पूल है। मैं भी इस पूल को यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप चाहें तो आप सुपरनोवा की तरफ भी स्विच कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो एड्रेस होता है, रिसीविंग एड्रेस, वह आपको डालना होता है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि यह एड्रेस आपको कहाँ से निकालना है। यहाँ पर आपको वर्कर का नेम डालना होता है। यहाँ पर जो एल्गोरिदम है वह जी आर गोस्ट राइडर एल्गोरिदम है। इसी एल्गोरिदम को हमको यूज़ करना है। यहाँ पर आपको थ्रेड्स डालने होते हैं। देखिए हमारे प्रोसेसर में कोर और थ्रेड होते हैं। अब आपको पता होना चाहिए अपने प्रोसेसर के बारे में कि आपके प्रोसेसर में कितने थ्रेड हैं। अगर आपको जानकारी नहीं है, आपको सिंपली जाना है गूगल पर। यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ राइजन फाइव फाइव सिक्स डबल जीरो एक्स। हम यहाँ से सीधा राइजन की वेबसाइट पर चलेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे राइजन फाइव फाइव सिक्स डबल जीरो एक्स, यहाँ पर आपको बारह थ्रेड देखने मिल जाते हैं, छः कोर देखने मिल जाते हैं। तो जितने भी थ्रेड से आप काम करवाना चाहते हैं वह आपको यहाँ पर डालने होते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पर कुछ और चेंजेस करने हैं, बट सबसे पहले हम step by step चलेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हमको एक रिसीविंग एड्रेस चाहिए। रिसीविंग एड्रेस आपको कहाँ से मिलेगा? आपको जाना है Raptoreum के वॉलेट में। यहाँ पर आप देखेंगे हम Raptoreum के वॉलेट पर आ चुके हैं। फाइल पर आपको जाना है, रिसीविंग एड्रेस, इस एड्रेस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पर आप देखेंगे five six double zero X, actually मैंने टेम्प्रेरी एक एड्रेस क्रिएट किया था। अगर आप चाहें तो आप new पर क्लिक करके भी एड्रेस को क्रिएट कर सकते हैं। करना क्या है, सिंपली आपको new पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कोई भी लेबल देना होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ cyberbaba. इसके बाद आपको सिंपली ओके बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमको एक new एड्रेस मिल चुका है। तो इस तरह से आप एड्रेस को भी बना सकते हैं। बट यहाँ पर हमने इस एड्रेस को क्रिएट किया है तो हम सिंपली इस एड्रेस को कॉपी करेंगे। आपको यहाँ से कॉपी बटन पर क्लिक करना है। इसे अब हम क्लोज कर देंगे क्योंकि यहाँ पर अब हमारा जो काम था वह अब खत्म हो चुका है। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको नोटिस करना है। फाइल पर आपको जाना है। यहाँ पर आपको बैकअप वॉलेट का एक ऑप्शन मिलेगा। आप अपने वॉलेट का बैकअप ज़रूर बनाएं, क्योंकि अगर इनकेस आप इसे इंस्टॉल कर देते हैं तो जो प्रोसेस होगी उसमें आपको फिर से एक से डेढ़ दिन का समय भी लग सकता है। तो ज़रूर आप अपने वॉलेट का बैकअप बनाएं। यहाँ से हमने रिसीविंग एड्रेस को कॉपी कर लिया है, हम इसे क्लोज करते हैं। अगेन हम चलेंगे हमारे माइनर वाली फाइल पर और यहाँ पर हम अपने एड्रेस को पेस्ट करेंगे। यहाँ पर हमने एड्रेस को पेस्ट किया, या आप देख सकते हैं। वर्कर नेम, जो भी आपकी मशीन का आप नेम देना चाहते हैं जिससे आपको आसानी हो, तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ five six double zero X, ये हमारी मशीन का नेम हो गया। पासवर्ड यहाँ पर हमने कोई भी पासवर्ड नहीं डाला है। थ्रेड्स यहाँ पर हम जो यूज़ कर रहे हैं वह कर रहे हैं दस, हालांकि यहाँ पर बारह थ्रेड है। प्रायोरिटी यहाँ पर हमने वन सेलेक्ट की है। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ कंडीशन है जो कि आपको ट्रू करनी होती है, जैसे कि नो ट्यून को आपको ट्रू करना है, फोर्स ट्यून को आपको ट्रू करना है, यहाँ पर दोनों आपको फॉल्स रखनी है। ट्रू कॉन्फ़िग को आपको ट्रू कॉन्फ़िग पर सेलेक्ट करना है और ट्रू फुल पर यहाँ पर आपको ट्रू को सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बस यहाँ पर आपको कुछ ये माइनर चेंजेस करने हैं। इसके बाद यहाँ पर हम इसे क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि हमारी Ethereum की माइनिंग अभी चालू है। अब हमको हमारे सीपीयू की माइनिंग को भी स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर हमारी यह फाइल है। आपको करना क्या है, राइट क्लिक करके आपको रन एज एडमिन के साथ इसे रन करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ह्यूज पेजेस सक्सेसफुली का एक मैसेज आएगा, आपको इसे क्लोज करना है। अगेन आपको राइट क्लिक करना है, अगेन आपको एडमिन के साथ इसे रन करना है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि हमको अभी यहाँ पर एक एरर आ रहा था जो कि अब क्लियर हो चुका है। और यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारी Raptoreum की माइनिंग है वह अब स्टार्ट हो चुकी है। कुछ ही समय में यहाँ पर आपको वैल्यू शो होंगी। एक्सेप्ट वन यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है, एक्सेप्ट टू। यहाँ पर आप देखेंगे अब आपको पूरी हैश रेट दिखाई दे रही है। यहाँ पर हमको जो हैश रेट मिल रही है वह है चौदह सौ बयालीस। हमने जो थ्रेड सेलेक्ट किए हैं वह दस किए हैं। अगर आप चाहें ग्यारह या फिर बारह, जितने भी थ्रेड्स को यूज़ करना वह आप यूज़ कर सकते हैं। एक बार करता क्या हूँ, मैं टास्क मैनेजर पर चलता हूँ।
और यहाँ से हम परफॉर्मेंस पर चलेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा सीपीयू है उसका 100% यूटिलाइजेशन हो रहा है। ठीक इसी तरह से जो जीपीयू है वह भी 95, 90, 93 के बीच में चल रहा है। हम इसे क्लोज करते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारी माइनिंग तो स्टार्ट हो चुकी है, बट आपको यह चेक करना है कि आपका पैसा कहाँ पर आएगा। जब आप Ethereum की माइनिंग करते हैं तो आप ईथर माइन की वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं कि आपकी मशीन लाइव है या नहीं। तो ठीक इसी तरह से आप Raptoreum के साथ भी कर सकते हैं। आपको जाना है क्रोम पर और यहाँ पर आपको सर्च करना है फ्लॉक पूल, क्योंकि हम फ्लॉक पूल पर माइन कर रहे हैं तो यहाँ पर हम फ्लॉक पूल को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हम फ्लॉक पूल की वेबसाइट पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको अपना माइनिंग एड्रेस डालना है। माइनर एड्रेस हमने कॉपी किया था हमारे Raptoreum के वॉलेट से, उसी को हमने माइनर में ऐड किया है। तो यहाँ पर हम माइनर के एड्रेस को पेस्ट करेंगे और सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे, हालांकि इस मशीन को मैं पिछले 2-3 दिन से रन कर रहा हूँ, तो यहाँ पर हमारे जो वर्कर हैं वह है 3। टोटल यहाँ पर जो पेड हो चुका है Raptoreum वो आप देख सकते हैं 392.71। तो यहाँ पर आपको हमारी एवरेज हैश रेट और करंट की हैश रेट दिखाई देती है। तो इस तरह से आप यह चेक कर सकते हैं। अब आपको चेक यह करना है कि जो आपका बैलेंस है वह आपके वॉलेट में पहुंचा है या नहीं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है अपने वॉलेट पर। यहाँ से हम सबसे पहले चलेंगे Raptoreum के वॉलेट को हम ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा Raptoreum का वॉलेट ऐड हो चुका है। यहाँ पर हम ट्रांजैक्शन पर चलते हैं। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि हमारे वॉलेट में पैसा कुछ इस तरह से आता है। यहाँ पर हमको 9 RTM आए हुए थे, फिर इसके बाद 9, फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं 10, फिर 8, फिर 10, फिर 9, फिर 10, फिर 10, 9। तो इस तरह से हमको RTM receive होते हैं हमारे वॉलेट पर। अब यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है वह आता है कि आप Raptoreum को कहाँ पर सेल करेंगे, क्योंकि यह वॉलेट है, आपको सेल करना है तो आपको एक एक्सचेंज की भी रिक्वायरमेंट होगी। अगेन हम चलेंगे Raptoreum की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है raptoreum.com। यहाँ से आपको जाना है एक्सचेंजेस पर। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ बेहतरीन एक्सचेंज देखने मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे qtrade.io, यहाँ पर आपको कॉइन बाजार देखने मिल जाता है, साउथ एक्सचेंज है। तो आपको करना क्या है, सिंपली किसी भी एक एक्सचेंज पर जाना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम आ चुके हैं coinbazaar.com पर। इस कॉइन बाजार में आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है। साइन अप करके आप यहाँ से अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको जाना है RTM पर। फिर RTM का जो भी रिसीविंग एड्रेस होगा उसे आपको कॉपी करना है। फिर पैसा एक्सचेंज में पहुंचाने के लिए आपको Raptoreum के वॉलेट में आना है। यहाँ पर आपको सेंड पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको उस एड्रेस को पेस्ट करना है।
यहाँ पर आपको लेवल में आरटीएम सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको अमाउंट सेलेक्ट करना है कि कितना अमाउंट आप पहुँचाना चाहते हैं। तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे जो वॉलेट में है वो 36 आरटीएम पड़े हुए हैं। तो यहाँ से मैं इस आरटीएम को कॉपी कर लेता हूँ। एक बार मैं आपको लाइव बताता भी हूँ। हमने इसे कॉपी किया, यहाँ पर हम अमाउंट पेस्ट करेंगे। यहाँ पर आप सब्सट्रैक्ट फी पर ज़रूर क्लिक करें। यहाँ पर अभी आप देखेंगे कि 36 आरटीएम आपको शो हो रहे हैं। अब यहाँ से मैं आरटीएम को अपने एक्सचेंज पर भेज रहा हूँ। सिंपली आपको सेंड बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर हम यस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी आप देखेंगे जो हमारा बैलेंस है वो जीरो जीरो हो चुका है। अगर हम ट्रांजेक्शन पर चलें तो यहाँ पर भी आप देखेंगे 36 आरटीएम हमारे यहाँ से कट चुके हैं। अब ये आरटीएम जा चुके हैं हमारे एक्सचेंज पर। अब एक्सचेंज से हम इसे Ethereum में कन्वर्ट कर सकते हैं, डॉज कॉइन या बिटकॉइन में कन्वर्ट कर सकते हैं या डायरेक्ट बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो किसी भी करेंसी में हम इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड, इस तरह से आप Raptoreum को माइन कर सकते हैं, Raptoreum को सेल कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट है Raptoreum की माइनिंग को लेकर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिलहाल के लिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। चैनल पर new है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyberbaba.